The Vijay Nagar Empire कहानी 14th century भारत की है दिल्ली के सुल्तान मुहम्मद बिन तुखलक ने दिल्ली सल्तनत को मदुराई तक एक्सपैंड कर दिया था लेकिन उनकी कैपिटल को दौलताबाद शिफ्ट करने और टोकन करंसी जैसी misguided policies सल्तनत के लिए भारी पढ़ी और साउथ में सल्तनत का कंट्रोल कमजोर हो गया मौके का फायदा उठाकर हरी हरा और बुक्का नाम के दो भाई 1336 में तुंग भद्रा के किनारे विजय नगर नाम का एक नया kingdom establish करती हैं जिसको आने वाले समय में चार dynasties संगम, सालुवा, तुलुवा और अरविडू रूल करती हैं विजय नगर empire जब अपने चरम सीमा पर था तब उसका extent नौर्थ में कृष्णा तुंग भद्रा बेसिन से लेकर पूरे southern peninsula तक था ये बात इसलिए important है क्योंकि medieval India की polity को 11th century के बाद से largely Muslim dynasties ने dominate किया था और ऐसी situation में विजय नगर जैसे बड़े Hindu kingdom का rise करना और उसका लगभग 300 साल तक exist करना एक historical achievement से कम नहीं था वैसे Portuguese traveler Barbosa के हिसाब से विजय नगर rulers devout Hindu होने के बावजूद public policy में काफी secular approach रखते थे और उनके kingdom में कई तरह के religious sects को religious freedom थी खैर विजय नगर empire की capital eastern करनाटका में located हमपी थी जो आज एक UNESCO World Heritage Site है और अपने architectural grandeur के लिए famous है Portuguese traveler Domingo Pace के हिसाब से हमपी शहर almost room जितना बड़ा था Persian ambassador Abdul Razak तो ये तक कहते हैं कि पूरी दुनिया में उन्होंने हमपी जैसा दूसरा शहर देखा ही नहीं इस विडियो में हम देखेंगे विजय नगर empire के 300 साल का glorious इतिहास और उसके downfall की कहानी हम देखेंगे कि जब North India तीमूर और बाबर के invasion से chaos में था तब कैसे विजय नगर हर रोज नई heights को छूते हुए South India का undisputed kingdom बना हुआ था ये उस विजय नगर की कहानी है जिसके एक राजा कृष्णदेव राय को खुद मुगल emperor बाबर अपने दौर के इंडिया का सबसे powerful राजा बताते हैं Political History हरी हरा एक kingdom के first ruler बने जिन्होंने होयसला territory को annex किया 1356 में बुक्का राया ने उन्हें सकसीड करते हुए मदुराई सल्तनत का destruction और विजय नगर का पूरे southern peninsula में expansion किया लेकिन विजय नगर के लिए ये सब easy नहीं था तुगलक्स के बाद Delhi सल्तनत का decline तो हुआ लेकिन डेकन में बहामनीज सल्तनत ने अपना independence डिक्लेर कर दिया और काफी तेजी से powerful होने लगा बहामनीज विजय नगर के northern ambitions के सामने सबसे बड़ा obstacle थे इनकी rivalry बुक्का के दौर में शुरू हुई जो एक century तक चलती रही rivalry fertile तुंग भद्रा दुआब, कृष्णा गोदावरी डेल्टा और कुंकन को लेकर थी दुआब और डेल्टा की लड़ाई उनकी fertility की वजह से थी लेकिन कुंकन की लड़ाई horses को लेकर थी, जो cavalry के लिए important थे बहामनीज ने north से आने वाले horses को block कर दिया और इसलिए West Asia के साथ होने वाले horse street के लिए famous कुंकन का गुआपोर्ट विजह नगर के लिए काफी crucial हो गया कई सालों के inconclusive rivalry के बाद, जैसे ही देवराया 1, 1404 में पावर में आये तुंग भद्रा दुआब को लेकर struggle एक नए विगर के साथ स्टार्ट हुआ लिकिन वारंगल और बहामनी के बीच हुई एक पुरानी treaty ने Southern India का balance of power बदल कर रख दिया था जिसकी वजह से 1408 में देवराय को बहामनी सुल्तान फिरूज शाह बहामनी के हाथों एक humiliating defeat face करनी पड़ी देवराय को compensation के लिए अपनी बेटी की marriage फिरूज से करनी पड़ी और डावरी में बनकापुर की territory भी देनी पड़ी लेकिन कुछी सालों बाद देवराय को revenge का मौका मिला रेड़ी किंडम में एक session को लेकर confusion के चलते देवराय ने diplomatic maneuvering करके वारंगल के साथ एक treaty sign की और रेड़ी किंडम को आपस में divide कर लिया विजय नगर की इस diplomacy की वजह से balance of power फिर बदल गया और 1420 में देवराय ने फिरोज को defeat करते हुए पुरानी territories recapture कर ली 1425 में देवराय 2 पावर में आए जो संगम dynasty के सबसे powerful ruler थे Portuguese traveler नूनीज बताते हैं कि श्री लंका, पेगू और मलया के kings भी देवराय 2 को tribute पे करते थे इनके रूल में विजयनगर में कई reforms हुए बहमनीज की main power उनके Muslim archers और cavalry की वजह से थी इसलिए देवराय 2 ने कई capable Muslims को जागीर दी और अपने soldiers को उनके under archery की training दी इसके अलावा strong cavalry का organization भी हुआ अगले और सबसे ज्यादा important ruler तुलुवा dynasty के कृष्णदेव राय हुए जो 1509 में थ्रोन पर आए ये बाबर के contemporary थे कृष्णदेव राय के दौर में विजयनगर की prosperity अपने zenith पर थी और Domingo Pace जब हमपी का comparison रोम से कर रहे थे तब यहां कृष्णदेव का ही रूल था पेस बोलते हैं कि कृष्णदेव एक able military general भी थे जो battle को front से lead करते थे और अपने injured soldiers का ध्यान personally रखते थे इसलिए कृष्णदेव ने तुंग भद्रा दुआब के जगड़े को फिर से जिन्दा करते हुए उडिसा के गजपती और बाहमनीज के successor state बीजापुर सल्तनेत पर बड़ी victories पाई कृष्णदेव के दौर में पॉर्चुगीज की इंडिया में entry हो चुकी थी जिनके गवणर अलबक्यू कृष्णदेव के काफी अच्छे relations थे पॉर्चुगीज ने कृष्णदेव को military aid भी दी जिसके बदले में उन्हें भटकल fort बनाने की permission मिली लेकिन historians का opinion है कि ये कृष्णदेव की सबसे बड़ी weakness थी कि वो पॉर्चुगीज danger को underestimate करते रहे कृष्णदेव की greatness के कई और reasons थे उन्हें historians the great builder भी बोलते हैं उनके द्वारा constructed एक नॉमस टैंक को डॉमिंगो पेज अपनी बुक Chronicle of the Vijayanagar Kings में a great architectural wonder कहते हैं उनके रूल में Vijayanagar temple आकिटेक्चर भी अपने mature phase में था जब towering raya gopuram स्री सेलम temple complex के कुछ पार्ट्स विरुपाक्षा temple का pillared hall etc का construction हुआ राया गोपुरम विजयनगर का unique innovation था और ये temples का royalty gateway था ये इतने magnificent थे कि temples की main shrines उनके सामने बौनी लगने लगी थी एकम बारन था temple का 188 feet tall southern गोपुरम सबसे massive है जो कृष्ण देव ने ही बनवाया था कृष्ण देव के rule को historians golden age of literature भी बोलते हैं क्यूकि वो खुद एक noted scholar थे और उन्होंने अमुक्त मलियादा नाम की तेलुगु poetry का collection और जंबावती कल्यानम, मदल साथ चरिता और सत्यवाडू परिनाया जैसे Sanskrit works प्रिट्यूस किये इसके अलावा उनके दौर में तेलुगु, कन्नड़ा और तमिल पोएट्स को काफी support भी मिला जिन में तमिल पोएट हरीदासा और कन्नड़ा scholar मल्डन नार्या काफी important names हैं कृष्ण देव literature को इतना value करते थे कि उनके कोट में एट तेलुगु poets और scholars थे जिनको अश्ट दिगज कहा जाता है इन अश्ट दिगजों में South India के बीरबल कही जाने वाले तेनाली रामा भी थे जो अपनी intelligence के लिए famous हैं आर्किटेक्च्चर ओव हमपी विजय नगर के political gains के अलावा उसका architecture grandeur भी उसे एक great empire बनाता है और यही वज़ा है कि हमपी आज एक world heritage site है हमपी के ruins में विजय नगर की glory और उसके destruction दोनों की stories दिखती है यहाँ पर 1600 से ज्यादा structures हैं अब्दुर्राजाक जो early 1440s में इंडिया आए थे वो यहाँ के seven-tiered fortification से काफी impressed थे फोर्ट के अंदर capital city के अलावा agricultural land और canals भी थे जिसका strategic reason warfare के time food security को ensure करना था temple architecture की बात करें तो मंडपा या long pillared halls, राया गोपुरम, chariot streets और elaborate ornamentation जैसे features distinctly विजय नगर innovations हैं और ये विजय नगर की prosperity का evidence हैं हांपी का सबसे important temple विरुपाक्षा temple है क्यूंकि विरुपाक्षा विजय नगर rulers के main deity थे जिनके बहाफ में rule करने का claim वो करते थे यहां का massive eastern गोपुरम 1510 में कृष्णदेव राय ने बनवाय था जो temple के main shrine से काफी ज्यादा बड़ा है विठल temple में कल्यान मंडप और हमपी stone chariot जैसे structures हैं ये stone chariot हमारे 50 रुपए के नए note में भी हैं इसका construction भी कृष्णदेव ने कौनार्ख के stone chariot से impress होकर करवाय था यहां के detailed carving वाले musical pillars भी architectural wonders हैं जिनको hit करने से 81 type के musical instruments के sound आते हैं administration विजय नगर की greatness का एक reason उनका unique political innovation नायंकारा system भी था जो डेली सल्तनत के एकता system से inspired था इसमें अमर नायका नाम के military commanders नायक अट्टम नाम की कुछ territories को राया के बिहाफ में गवन करते हुए एक contingent force maintain करते थे जो विजय नगर को battles में help करती थी अमर नायक को control में रखने के लिए उनके transfer की power राया के पास थी लेकिन इनमें से कुछ नायक 17th century में independent kingdoms establish करने लगे जो विजय नगर के decline का एक कारण बना Society Society की बाद करें तो विजय नगर में एक unique social structure था जहां वैशनवाइट्स को right hand caste और शेवाइट्स को left hand caste में रखा जाता था Women की position relatively better थी क्यूंकि कई learned women accountant और judges की position hold करती थी लेकिन noonies देवदासी, polygamy, child marriage और सती के existence की भी बात करते हैं Economy Economy की बात करें तो किसी भी medieval kingdom की तरह विजय नगर का भी main source of revenue, land revenue ही था लेकिन professional tax, property tax, industries tax, etc. भी exist करते थे विजय नगर का market भी उसकी prosperity को दिखाता है Pace बाजार का एक beautiful description देते हुए बोलते हैं कि वहाँ दुनिया की हर चीज मिलती थी from precious stones to things of basic necessity इसके अलावा विजय नगर diamond export के लिए भी famous था नूनीज यहां की diamond mines को world की richest mines बताते हैं disintegration and the fall of empire विजय नगर की prosperity इतनी ज्यादा थी कि शायद ही कोई इसकी downfall को imagine कर सकता था But just like other great empires, विजय नगर का end भी inevitable था कृष्ण देव राय की 1529 में death के बाद अच्चुत देव राय और अलिया राम राय के बीच succession का struggle start हुआ जिसका फाइदा उठाकर डेकनी सुल्तान इस power struggle में intervene करने लगे और empire को काफी नुकसान हुआ अच्चुता की 1542 में death के बाद राम राय की help से सदाशिव राय पावर में आया जिसने अरविडू dynasty को establish किया बट रियल पावर राम राय के पास थी राम राय ने कई successful battles lead किये और बीजापूर, गोलकोंडा और एहमद नगर को humiliating defeats face करने पड़े in humiliating defeats से नाराज 1565 में बीजापूर, गोलकोंडा और एहमद नगर ने एक united force के साथ विजय नगर को battle of talikota में completely destroy कर दिया और ये battle Indian history का एक watershed event बन गया battle of talikota के बाद विजय नगर की capital पेनुकोंडा shift कर दी गई और kingdom अगले hundred years तक existence में रहा लेकिन कई अमर नायकों के independent kingdoms के emergence से अब राया की power insignificant और विजय नगर की glory के दिन खत्म हो चुके थे विजय नगर की glorious history वैसे तो 1565 में ही खत्म हो जाती है लेकिन officially इसका end 1646 में होता है